नमस्कार, मैं हूं संजीव कुमार और आप देख रहे हैं Web Samachar. पूरे झारखंड में पंचायत चुनाव की सरगर्मी जैसे ही समाप्त हुई, नगर निकाय चुनाव को लेकर निर्वाचन आयोग एक्टिव हो गए हैं। तो अभी हम आए हुए हैं ranchi जिला। ranchi जिला में वार्ड नंबर बारह है और यहाँ के जो पार्षद हैं कुलभूषण जी हैं।
बारह।
तो इनसे जानते हैं कि जब जनता ने इनको पाँच साल के लिए समय दिया तो इन पाँच सालों में इनके द्वारा क्या कुछ डेवलपमेंट यानी विकास का काम किया गया, कितने लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना, शौचालय, राशन कार्ड, पेंशन, सड़क, नली, गली सहित इस पंचायत को मॉडर्न पंचायत के रूप में डेवलप करने के लिए क्या कुछ काम किए हैं, तमाम बिंदुओं पे बातचीत होगी। इसके अलावा मैं इनसे ये भी जानूंगा कि आपके कार्यकाल में कोई ऐसा ऐतिहासिक काम जो पूर्व में नहीं हुआ था, या यूँ कहें कि जब से देश आज़ाद हुआ, या यूँ कहें कि जब से बिहार से झारखंड अलग हुआ तब से जो डेवलपमेंट नहीं हुआ था, जो आपने वो काम कर दिखाया, आगे की क्या रणनीति है। कुछ सवाल राजनीति की होगी जिसमें जब से झारखंड राज्य का स्थापना हुआ तब से कई मुख्यमंत्री आए और गए, लेकिन आपके नज़र में बेहतर कौन है। इसके अलावा उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लेकर क्या सोचते हैं, इन बिंदुओं पर भी बातचीत होगी। तो पहले तो आपको कुलभूषण जी Web Samachar में बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका।
धन्यवाद आपको चैनल का।
अच्छा, ये बताइए कुलभूषण जी कि जनता ने आपको पाँच साल के लिए समय दिया, तो इन पाँच सालों में क्या कुछ आपने डेवलपमेंट का काम किया?
सबसे पहले तो यहाँ की जनताओं का जो गरीब गुरबा और लाचार लोग थे, ऐसे लोगों को देखते हुए उनके रोज़मर्रा के जो जीवन की जो शैली है, यहाँ पर अधिकतर लोग झुंगी झोपड़ी वाले थे, मतलब स्लम क्षेत्र था हमारा बस्ती।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसको देखते हुए लोगों का, बहुत सारे लोगों का राशन कार्ड नहीं था।
हम्म, हम्म।
अभी 95% लोगों का राशन कार्ड बन चुका। बहुत सारे लोगों का पेंशन नहीं था, वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन, ऐसे लोगों का पेंशन बनाने का काम किए हैं, जिससे लोगों को जीविका यापन करने में सहूलियत हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
ताकि यहाँ बहुत सारे ऐसे परिवार हैं जो दूसरे के घर में बासन बर्तन मांज करके जीविका चलाते हैं।
हम्म।
तो ऐसे लोगों को राशन दुकान से राशन चावल की बहुत आवश्यकता है।
हम्म।
बहुत लोगों को सा, साग सब्जी या दवा तेल के लिए वृद्धा पेंशन, विधवाओं को विधवा पेंशन की भी आवश्यकता है। तो उन पर फोकस लगा करके हमने हंड्रेड परसेंट उसको फुलफिल करने का प्रयास किया है।
हम्म। जी जी बताइए, प्रधानमंत्री आवास योजना कितना दिया लोगों को?
प्रधानमंत्री आवास योजना में भी अभी तक कम से कम छः से सात सौ के लगभग परिवार को मिल चुका है।
जी जी बताइए कि कोरोना काल में आपने कैसे लोगों को मदद किया?
आ, कोरोना काल में जब कोई लोग नहीं निकलते थे, उसमें हम लोगों ने हर गांव, मतलब मेरे वार्ड क्षेत्र में जैसे मौलाना आज़ाद कॉलोनी हो गया, या लोवाडी हो गया, या शांति नगर गढ़ा टोली, या इलाही बख्श कॉलोनी हो गया, महावीर कॉलोनी, विराट नगर, हर एक बस्ती, एक भी बस्ती ऐसा नहीं है जो मुझसे छूटा होगा, जिस बस्ती में मैं खुद जा कर के एक एक डोर टू डोर घर घर हम लोग सैनिटाइज़र कराने का काम किए और सैनिटाइज़र कराने के साथ ही बहुत सारे परिवार के लोग ऐसे थे जिस परिवार का अकाल मृत्यु भी हुआ।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसे समय में उस घर में कोई जाना नहीं चाहता था, कोई स्प्रे करने के लिए अपने लेबर को ले करके हम खुद वहाँ पर जाते थे और उनके घर में सैनिटाइज़र का छिड़काव कर, करवाते थे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद कुछ कुछ क्षेत्र में कोरोना के कारण बैरिकेटिंग भी लग गया था, तो ऐसे क्षेत्र में हम लोगों ने राशन भी पहुंचाने का काम किया है।
हम्म। हम्म।
और प्राय मेरे वार्ड के जितने भी वीआईपी इलाका को छोड़ करके ग्रामीण क्षेत्र हैं, जैसे शांति नगर, गढ़ा टोली, मौलाना आज़ाद कॉलोनी, लोवाडी के क्षेत्र, इलाही बख्श के क्षेत्र, सभी बस्तियों में जा कर के वहाँ के लोगों को राशन उनके बस्ती में ही जा कर के खुद से वहाँ बांटने का काम किए हैं।
हम्म। हम्म। जी। कोरोना के कितने मरीज मिले थे?
उस कोरोना के काफ़ी मरीज मिले थे और कुछ पहले तो शुरू में सरकार का इंस्ट्रक्शन आता था, उसमें फ्लैक्स लगा दिया जाता था या पेपर से चिपका दिया जाता था कि यहाँ से सावधान रहें, यहाँ से आना जाना ना करें।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन कुछ दिन के बाद आ, लोग उससे अवॉइड करने लगे, इसलिए काफ़ी लगभग लगभग हर क्षेत्र में मरीज मिले थे हमारे वार्ड में।
हम्म। जी। तो अगर जो हताहत हुए क्या उन लोगों को मुआवजा वगैरह मिल गया?
मुआवजा की राशि सरकार के प्रोसेस में है, आंगनबाड़ी केंद्र द्वारा और हम लोगों के द्वारा सर्वे करके भेज दिया गया है, लेकिन मुझे जहाँ तक जानकारी है शायद अभी तक मुआवजा नहीं मिली है।
हम्म। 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 नहीं मिला। अच्छा ये बताइए कि कोरोना काल की बात की अगर ये मैं आपने बेहतर काम किया है जैसा कि आप तस्वीरों में देख सकते हैं आप। इसके अलावा ये बताइए कि आपके कार्यकाल में कोई ऐतिहासिक काम जो पूर्व में नहीं हुआ था?
हाँ, ऐतिहासिक काम हुआ है, जैसे हमारे लोवाडी गांव में बहुत बरसों से आदिकाल से यहाँ एसी समाज के लोग आ, लोगों की जब मृत्यु होती है तो बहुत से लोग दफन क्रिया करते हैं, बहुत कुछ लोग कुछ इलाके में जलाते हैं, लेकिन बहुत सा जगह ऐसा होता है कि दफनाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे दफनाने की अवस्था में अभी हमारे लोवाडी गिट्टी गढ़ा के पास उनका कब्रिस्तान था, वहाँ कुछ दूसरे वार्ड के लोग, नदी से उस पार वाले लोग जो नए बसे हैं, मुश्किल से पाँच दस वर्ष हो रहा होगा, वो उनका विरोध करने लगे दफनाने से, और उसको गरीब गुरुआ लोग भी रहते हैं, वो लोग उनको दफनाने नहीं देना पड़ा, तो उनके कब्र तक रोड बनाने का काम किए हैं, जो इसी समाज के लिए ऐतिहासिक है।
हम्म। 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 हम्म।
साथ ही यहाँ पर ये हम लोगों का शमशान घाट का जो ये स्वर्णरेखा शमशान घाट का स्थिति बहुत जर्जर था, वहाँ पर जब भी लाश जलाने के लिए ले जाया जाता था या वहाँ पर लोगों को बैठने उठने का जगह नहीं था, उन सब का व्यवस्था किया गया।
हम्म।
और आप अभी जा कर के वहाँ देख सकते हैं स्वर्णरेखा शमशान घाट का स्थिति बहुत अच्छा है, वहाँ लोग बैठ भी सकते हैं, वहाँ हाँ साफ़ सुथरा हाँ अच्छा।
हम्म। जी हम लोग गए थे वहाँ पे देखे बहुत अच्छा व्यवस्था किया गया है। अच्छा ये बताइए कि अ, अगर जनता आपको दोबारा से मौका देती है वार्ड पार्षद के रूप में चुनने का तो क्या आप डिप्टी मेयर के लिए फाइट कर सकते हैं?
हाँ देखिए अभी डिप्टी मेयर के लिए तो फाइट नहीं करेंगे और नहीं सोचेंगे, इसलिए कि अब पार्षद का चुनाव लड़ते लड़ते हम लोगों की सामाजिक स्थिति के बारे में ज़्यादा सोचने लगे, समाज में क्या कुरीतियाँ हैं, क्या कारण से लोग ज़्यादा जूझ रहे हैं और लोगों को क्या चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो मैं डिप्टी मेयर बन कर के लोगों की उस भावना का और उसका सेवा नहीं करूँगा।
नहीं पता।
डिप्टी मेयर बन कर के क्या करेंगे, सिर्फ पब्लिक जाएगा मेरा रोड बना दो, मेरा नली बना दो और पानी मांगेगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन पानी हमारे ranchi नगर निगम में क्यों कमी हो रहा है, क्यों हमारा जल स्तर घट रहा है, इस पर कोई विचार विमर्श नहीं होगा। आदमी बोलेगा कि मेरा घर ढलाई होना चाहिए, उसके नली पक्का हो जाना चाहिए, रोड पक्का हो जाना चाहिए, जल स्तर कैसे बढ़ेगा इस पर बात नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
इस पर बात कीजिएगा तो फिर विवाद खड़ा करेगा। हम बोल रहे हैं रोड बनाने के लिए तो बोलेगा जल स्तर का बात कर रहा है, इस पर बात नहीं होगा।
हम्म हम्म।
हम लोग लोगों की जो समस्या है उस समस्या को सरकार पर, सरकार के पास पहुंचाएंगे।
हम्म।
पार्षद रहेंगे तो मुख्यमंत्री या संबंधित मंत्री या और अन्य के पास भी बात को रख सकते हैं, इसीलिए पार्षद ही मेरे लिए अभी ठीक है।
ठीक है। जी बताइए कि जब आप डेवलपमेंट के लिए जा रहे थे तो कोई ऐसे बाधाएं भी आई होंगी जो आपको झेलना पड़ा होगा, कोई ऐसे डेवलपमेंट में विकास के कार्य में जो समस्या आई?
विकास के कार्य में मुझे बहुत बड़ी समस्या आई, क्योंकि जैसे हम लोगों की जो बड़ी बड़ी योजना है, जैसे पार्षद बने के बनने के बाद लोगों की आकांक्षाएं बढ़ गई, मुझसे अपेक्षाएं बढ़ गई कि ये है तो पूरे बस्ती का लोगों की क्या सोच है कि पार्षद बना तो पूरे बस्ती का एक ही बार में रोड गली नली बन जाए, क्योंकि जो संभव नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। तो ये तो संभव नहीं है।
ये ऐसा है कि जब से देश आज़ाद हुआ तब से विधायक बने, मंत्री बने, तब से जिस जगह से चुनाव हो रहा है वहाँ पर मुखिया बन रहे हैं, जिला परिषद बन रहे हैं, पार्षद बन रहे हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन क्या पूरे राज्य का कोई भी पार्टी का या कोई भी मुख्यमंत्री बनता है तो हर गली कोचा सड़क नाला नाली नहीं बन जाता है।
जी जी वो तो धीरे धीरे होता है।
तो हाँ, धीरे धीरे बनता है, प्राथमिकता के आधार पर बनता है और लोगों की सोच के आधार पर बनता है, ठीक।
हम्म। सोच के आधार पर बनता है जी।
लेकिन लोगों का क्या सोचना है कि एक ही बार में पूरा रोड नली बन जाए।
हम्म हम्म।
तो हम लोगों को जैसे वित्त आयोग का पैसा मिलता है उसमें कुछ कुछ क्षेत्र का प्राथमिकता के आधार पर हम लोग डालते हैं जहाँ ज़्यादा समस्या आती है। लेकिन जब नगर निगम द्वारा भेजा जाता था हम लोगों का योजना, तो पता नहीं कैसे वहाँ से कट जाता था और नगर विकास विभाग नहीं भेजा जाता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम लोग
कहीं कोई भेदभाव तो नहीं होता है?
पूर्ण रूप से भेदभाव होता ही होगा, तभी नहीं जाता था।
फंड। हम्म। जी।
मेरा मानना है कि आप यहाँ से भेज दीजिए, जब सरकार के पास पैसा होगी वो भेजेगी।
हम्म। हम्म।
भेदभाव होने पर ही नहीं भेजा गया होगा।
लेकिन अच्छा ये बताइए कि सबसे बड़ा प्रोजेक्ट आपको कौन सा मिला जो सबसे बड़ा फंड होगा?
बड़ा फंड तो अभी रोड नली का ही मिला है।
हम्म पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा जो है क्या उसी में आया था।
हाँ हाँ, उसी में आया, दो करोड़ लगभग।
कितने करोड़ का था? दो करोड़ का लगा था। अच्छा ये बताइए कि झारखंड का जब से स्थापना हुआ कई मुख्यमंत्री आए हो गए, आपके नज़र में बेहतर कौन है?
मेरे नज़र में अभी तक में देखिए बाबूलाल मरांडी तो बहुत अच्छा काम कर रहे थे, ठीक थे, लेकिन उनको बेचारे को काम करने का मौका नहीं दिया गया।
हम्म हम्म हम्म
और पूरे झारखंड राज्य में सबसे अच्छा सड़क बनाने वाले में से बाबूलाल मरांडी जी ही हैं।
हम्म हम्म
दे उसका उदाहरण मैं देना चाहूँगा कांटा टोली चौक से स्टेशन रोड तक, जिसको जबरई जेसीबी से मार के तोड़ के, जो टूटता फटता नहीं है उसको मार मार के तोड़ तोड़ रहा है लोग।
हम्म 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 हम्म
तो सबसे बेहतर उसको समय मिलने से काम भी करते और डेवलपमेंट का भी काम करते, लेकिन डिसीजन लेने में और अच्छा काम करने में raghubar das जी सा कोई नहीं है।
हम्म कोई नहीं है।
हाँ
मतलब काम के मामले में बाबूलाल मरांडी और डिसीजन लेने में raghubar das.
हाँ, raghubar das.
अच्छा ये बताइए कि
और raghubar das के समय भी बेहतर और बढ़िया काम हुआ है, लेकिन कुछ सांप्रदायिकता बात को लेकर के लोग उससे नाराज रहे, है ना।
जी जी जो पत्थरगड़ी वाला जो मामला हुआ था
नहीं, पत्थर गाड़ी के मामला के अलावा और भी, जैसे आप देखिए bjp को अपने वोट के ऊपर भरोसा नहीं रह गया उसको, इसलिए जब भी इलेक्शन आता था तो धर्म के आधार पर चले जाते थे।
हम्म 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 हम्म
हिंदू मुस्लिम करने लगेंगे, सी एन आर सी करेंगे तो ईसाई सरना करा देंगे, मतलब वो नहीं बोलते हैं कि हम लोगों ने राशन कार्ड बना दिया, गैस दिला दिया, तो रोड बनवा दिया, उससे कोई मतलब नहीं है।
हम्म हम्म मतलब जात धर्म पे आता
मतलब जात धर्म हो गया और एट्टी परसेंट वोट को समेट लो, हाँ बाकी को हटा दो, तो सब एकजुट हो गया तो खुद हट गए।
और यही कारण है कि वो जी तो जी जी। अच्छा ये बताइए कि 1932 खतियान को लेकर क्या सोचते हैं?
हम्म।
भाजपा की भी सरकार थी तो उन्होंने भी वादा किया था, हेमंत सरकार है इन्होंने भी वादा किया, लेकिन धरातल पे उतारने का कोई काम नहीं किया। क्या सोचते हैं आप?
देखिए 1932 का खतियान, ये हमारी सोच की बात नहीं है।
हम्म हम्म
जो जब बिहार से झारखंड राज्य अलग हुआ तो झारखंड राज्य का जो नियमावली था वह स्वतः ही अडॉप्ट हो गया झारखंड को, बिहार का जो नियमावली।
हम्म हम्म हम्म
जब तक कि झारखंड की नई नियमावली नहीं बन जाती, कोई भी नियम कानून बिहार सरकार का ही रूल और रेगुलेशन से बन रहा है।
हम्म
अब धीरे धीरे जैसे सरकार यहाँ पर की नियमावली को बनाते जा रही है, वैसे ही एक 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 करके कानून में संशोधन होते जा रहा है।
हम्म हम्म
तो बिहार में भी अंतिम सर्वे सेटलमेंट को माना गया है वहाँ पर का स्थानीयता नीति।
हम्म हम्म
तो जब झारखंड उससे अलग हुआ और उसी की नियमावली को अडॉप्ट किया हुआ है, तो इसमें तो कहीं मतभेद की बात ही नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
स्वतः वो तो स्वतः स्फूर्ति यहाँ लागू रहना चाहिए।
तो लागू क्यों नहीं होना रहा है? मतलब लागू क्यों नहीं हो रहा है?
लागू देखिए, नियमावली लागू है नियम के तहत, जैसे कानून बहुत सारा है लेकिन लोग मानते नहीं हैं।
हम्म हम्म मानते नहीं।
जैसे आप नगर निगम क्षेत्र में बोलिएगा कि नक्शा पास करा के घर बनाना है और घर बनाने के सामने के इतना इतना फीट छोड़ना है, तो वो नियम बना हुआ है, लेकिन हाँ छोड़ते नहीं है।
हम्म हम्म लेकिन छोड़ते नहीं है।
तो उसी तरह से नियम तो स्वतः जब बिहार था, बिहार से अलग राज्य हुआ, तो अलग jharkhand अलग राज्य हुआ, तो उस नियमावली को अडॉप्ट किए हुए है jharkhand सरकार, तो नियमावली तो है ऑलरेडी, लेकिन उसको मान नहीं रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो जो नहीं मान रहा है उसका गलती होगा ना, इस पर लोग फोकस नहीं कर रहे हैं, मांग कर, अरे भैया माँ ये नियम तो है ही, जब हम अडॉप्ट किए हुए हैं बिहार सरकार के नियमावली को, जब तक यहाँ नहीं बनता।
जी, सही बात। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अभी जैसे raghubar das जी ने 86 का नियमावली बनाया, ये बनाया, तो वो 86 के आधार पर तो उसका कुछ संशोधन हुआ, तो हम लोग 86 की नियमावली के आधार पर मानेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसे बहुत सारे रूल और रेगुलेशन है जिस पर संशोधन नहीं हुआ, तो हम लोग बिहार सरकार के नियम पर चल रहे हैं।
हम्म। जी। तो आपने सुना कि जिस तरह से वार्ड पार्षद हैं कुलभूषण जी हैं, इनका कहना है कि अगर जनता मौका देगी तो मैं वार्ड पार्षद, डिप्टी मेयर नहीं, वार्ड पार्षद के रूप में ही काम करूंगा, ताकि मैं ज़मीनी स्तर के नेता हूं और ज़मीनी स्तर पे जो समस्या होती है उसका समाधान मैं करूंगा। अगर मैं डिप्टी मेयर बन जाऊंगा तो बड़े-बड़े लोगों से उठना बैठना होगा और वहाँ वहाँ बड़े प्रोजेक्ट आएंगे, सड़क का होगा, नली का होगा, मतलब जो बड़ा जो काम होता है, लेकिन जो जन समस्या है उन समस्याओं को हम नहीं सुन पाएंगे। इसलिए मैं पार्षद के रूप में ही काम करने का इच्छा रखता हूँ और जनता अगर हमें भरोसा करती है तो मैं ज़रूर बेहतर से बेहतर करने का काम करूँगा। रहा सवाल आ, बेहतर मुख्यमंत्री का, तो इनके रजन में अगर काम के मामले में देखा जाए तो बाबूलाल मरांडी बेहतर हैं और कायदे प्लस कानून की बात कहें तो raghubar das का जो है ये जो, आ, जो दिशा निर्देश देते थे वो बहुत ही कड़ा देते थे, तो ये इनके नज़र में बेहतर है। तो बहरहाल आप चलते हैं दूसरे वार्ड में, वहाँ के भी पार्षद हैं, उनसे भी जानते हैं कि उनके द्वारा क्या कुछ मैनिफेस्टो बनाया गया है, तमाम मुद्दों पे उनसे भी मैं बातचीत करूंगा। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी दबाएं ताकि हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू हो सके। बहुत बहुत शुक्रिया।